नमस्कार, स्वागत है आपका स्टार्ट Investment में। और आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को दो गुड न्यूज़ देने वाला हूं। जी हां दोस्तों, 4 जून या उससे पहले अगर आप लोगों ने एक शेयर को ख़रीदा तो आप लोगों के शेयर्स जो हैं Double हो जाएंगे, यानी कि वन इंच टू वन का BONUS आप लोगों को मिल जाएगा। और साथ में ही एक शेयर ने कल घोषणा कर दी है, यानी कि यस्टरडे घोषणा कर दी है वन इंच टू वन के BONUS की। तो टोटल दो कंपनियों के बारे में आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं, जिनमें से कि एक कंपनी में आज 74 या इवन आप लोग मान सकते हैं 75% के लगभग की डिलीवरी आज उठाई जा चुकी है। तो दोनों के दोनों शेयर अच्छे खासे हैं, दोनों की कंप्लीट एनालिसिस करके आप लोगों को मैं आज के इस वीडियो में बताने वाला हूं। एक बार वीडियो को पॉज करके डिस्क्लेमर को ज़रूर रीड आउट कर लीजिएगा। तो चलिए बढ़ते हैं वीडियो में आगे। सबसे पहले कंपनी का मार्केट कैपिटलाइजेशन आप लोगों को बताना चाहूँगा। एक छोटी सी कंपनी है जिसका कि मार्केट कैपिटलाइजेशन 961 करोड़ रुपए का है, प्राइस टू अर्निंग रेशियो 32 का और FACE VALUE आप लोग देख सकते हैं अच्छी खासी है 10 रुपए की। वहीं अगर डिविडेंड यील्ड देखी जाए इस छोटे से शेयर की, जो कि एक SMALL CAP company है, 0.14% का डेट इस कंपनी के अंदर है 164 करोड़ का और कैश इक्विवेलेंट 9 करोड़ रुपए के हैं। वहीं अगर हम लोग देखें सेल्स ग्रोथ तो नेगेटिव में गई है with comparison to the previous year, और RETURN ON EQUITY अगर शेयर का देखा जाए तो सवा ग्यारह प्रतिशत के करीब है। वहीं प्रॉफिट ग्रोथ के बारे में बात करें तो साढ़े चार प्रतिशत की और RETURN ON CAPITAL EMPLOYED साढ़े तेरह प्रतिशत का। आगे बढ़ते हैं, कंपनी का रेवेन्यू आप लोगों को मैं बताना चाहूँगा। तो जो कंपनी का रेवेन्यू है, कंपनी का रेवेन्यू अच्छा खासा ग्रोथ हो रहा था 2019 तक, जैसे कि आप लोगों को दिखाई दे रहा है। 2020 में थोड़ा सा यहाँ पे डाउनफॉल देखने के लिए मिला, लेकिन अगेन 2021 के आंकड़े यहाँ पे अपडेट हुए नहीं हैं, लेकिन 2021 में भी कंपनी ने अच्छा खासा परफॉर्मेंस दिया है। यहाँ पे देख लेते हैं हम लोग कि सबसे पहले रेवेन्यू 2018 में चार सौ चौरानवे करोड़ रुपए, फिर उसके बाद 2019 में छः सौ चौवन करोड़ रुपए और 2020 में 526 करोड़ रुपए। सेम वे में प्रॉफिट, जब कंपनी की रेवेन्यू भी डिक्रीज़ हुई है तो प्रॉफिट भी 2021 में यहाँ पे डिक्रीज़ हुई है और यहाँ पे जो प्रॉफिट के आंकड़े हैं, प्रॉफिट के आंकड़े अपडेट हो चुके हैं। लेकिन ये मैं बताना चाहूँगा आपको क्वार्टर ऑन क्वार्टर के हिसाब से मैं आप लोगों को प्रॉफिट बता रहा हूं। दिसंबर के क्वार्टर में देख लीजिए 11 करोड़ रुपए का यहाँ पे प्रॉफिट हुआ था और मार्च 2021 के क्वार्टर में 9 करोड़ रुपए का और वही सितंबर 2020 के क्वार्टर में 8 करोड़ रुपए का। तो कंपनी का प्रॉफिट भी अच्छा खासा है। कंपनी का नाम बताना चाहूँगा सलासर टेक्नो इंजीनियरिंग लिमिटेड। जी हाँ दोस्तों, कल यानी कि यस्टरडे ही कंपनी ने वन इंच टू वन की BONUS की घोषणा कर दी है और शेयर में अच्छा खासा उछाल देखने के लिए मिला था और आज करेक्शन हो रहा है और अच्छा खासा माल उठाया जा सकता है। कंपनी करती क्या है? कंपनी एक देख लीजिए, manufacturing and sale of galvanised steel structure including telecom towers, transmission line towers and solar panels. तो मेनली मान लीजिए कि जो टेलीकॉम के टावर आप लोगों ने देखे होंगे अपने आसपास, वो जो बने होते हैं ये कंपनी बनाती है। ट्रांसमिशन लाइन टावर्स होती है वो बनाती है, और सोलर पैनल। अब आप लोगों को पता है ग्रीन एनर्जी के फील्ड में कितना ज़्यादा काम हो रहा है, और कंपनी क्या बना रही है, सोलर पैनल बना रही है सलासर टेक्नो इंजीनियरिंग लिमिटेड। उसके ऊपर क्या दे रही है, BONUS दे रही है। प्रमोटर के पास आप लोग देखेंगे तो 74% से ज़्यादा की शेयर होल्डिंग है और पब्लिक के पास 25% से ज़्यादा की शेयर होल्डिंग। तो सलासर टेक्नो इंजीनियरिंग लिमिटेड आज जब मैं ये वीडियो बना रहा था उस टाइम पे छः सौ सड़सठ रुपये पे ये शेयर चल रहा है और आप लोग देख सकते हैं छः प्रतिशत की गिरावट यहाँ देखने के लिए मिल रही है। जिन लोगों को BONUS का यहाँ पे मज़ा लेना है, एलिजिबल होना है, वो इस शेयर को कंसिडर कर सकते हैं, स्टडी कर सकते हैं, क्योंकि रिकॉर्ड डेट अभी BONUS की आई नहीं है और पिछले एक साल में कंपनी की ग्रोथ आप लोग देख सकते हैं कि कितनी ज़बरदस्त रही है। तो ये देख लीजिए, एक जून का ये लेटर है जो कि B S E N S E दोनों को ये लेटर लिखा गया है। लेटर में जो मेन चीज़ है वो मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा। इस चार नंबर की हेडिंग को आप लोग थ्रू एंड थ्रू रीड कीजिएगा। मैं आपको जिस्ट इसका बता देता हूँ कि वन इस टू वन का BONUS है, ये कंपनी ने डिक्लेयर कर दिया है, subject to the shareholder approval. अब शेयर होल्डर अप्रूव करेंगे ही भैया, क्योंकि उनको BONUS मिल रहा है। और साथ ही साथ ये देख लीजिए आप लोग कि वन इस टू वन का BONUS मतलब अगर आपके पास एक शेयर है तो एक शेयर फ्री में मिल जाएगा, आपके शेयर दो हो जाएंगे। सौ शेयर हैं तो सौ शेयर फ्री में मिल जाएंगे, दो सौ शेयर आप लोगों के हो जाएंगे। और कंपनी ने रिकॉर्ड डेट की घोषणा भी की नहीं है, जैसी रिकॉर्ड डेट आई आप लोगों को बताया जाएगा। जो नेक्स्ट कंपनी है उसकी रिकॉर्ड डेट बहुत ही नज़दीक है, वो भी मैं आप लोगों को बताने वाला हूं। और आप लोग यहां पे देख सकते हैं कि सबसे पहले तो कंपनी का रेवेन्यू, तो कंपनी का रेवेन्यू देखेंगे तो यहाँ पे 2019 में एक हज़ार नौ सौ चौरानवे करोड़, 2020 में एक, एक हज़ार छः सौ सत्तावन करोड़ और 2021 में एक हज़ार चार सौ निन्यानवे करोड़। आप कहेंगे कि इस कंपनी को क्यों बता रहे हैं जिसकी रेवेन्यू हर साल डिक्रीज़ हो रही है और साथ ही साथ हर साल इसका प्रॉफिट भी डिक्रीज़ हो रहा है। इस कंपनी को मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि कंपनी ने लॉन्ग टर्म में अच्छे रिटर्न्स देने की उम्मीद है और साथ ही साथ पिछले एक से दो महीने के अंदर और पिछले एक साल के अंदर कंपनी ने अच्छे खासे रिटर्न्स अपने शेयर होल्डर को दिए भी हैं। तो 2019 में टोटल बावन करोड़ रुपए का प्रॉफिट, 2020 में 27 करोड़ रुपए और 2021 में 25 करोड़ रुपए। जो लोग यहाँ पे डिफेंसिव इन्वेस्टर हैं वो यहाँ पे स्किप कर सकते हैं, अदरवाइज मौका यहाँ पे अच्छा खासा है। बुक वैल्यू पर शेयर आप लोगों को इस शेयर की बताना चाहूँगा तो आप लोग देख सकते हैं अच्छी खासी बुक वैल्यू पर शेयर है, जो कि 2020 में एक सौ करोड़ रुपए की थी और यहाँ पे देख लीजिए दो सौ सात रुपये की, तो अच्छा खासा यहाँ पे वैल्यू बनती हुई दिखाई दे रही है। कंपनी का मार्केट कैपिटलाइजेशन मात्र 816 करोड़ रुपए का है, प्राइस टू अर्निंग रेशियो 31 का है और पाँच रुपए की FACE VALUE वाला ये शेयर है, जिसके अंदर डेट है 444 करोड़ रुपए का, लगभग दो करोड़ रुपए के कैश इक्विवेलेंट है। सेल्स ग्रोथ नेगेटिव में है क्योंकि ऑटो इंडस्ट्री से रिलेटेड ये कंपनी है। रिटर्न ऑन इक्विटी साढ़े छः प्रतिशत, प्रॉफिट ग्रोथ दो प्रतिशत और रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड साढ़े नौ प्रतिशत का है। कंपनी का नाम है जय भारत मारुति लिमिटेड। मैंने आप लोगों को नोटिफाई किया था कि कंपनी का जो है रिकॉर्ड डेट चार को है। पहले कंपनी ने चार जून को रिकॉर्ड डेट बताया था, लेकिन इस चार जून की रिकॉर्ड डेट को आठ जून में चेंज कर दिया गया है। किसके लिए? BONUS इश्यू के लिए। कंपनी ने भी वन इस टू वन का BONUS ही डिक्लेयर किया था। तो इसी के अकॉर्डिंग कब लेना है आप लोगों को वो भी मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा। कंपनी करती क्या है, एक तो जेबीएम ग्रुप की ये कंपनी है Jai Bharat Maruti limited. Company seat metal components, rear axle, muffler assemblies, fuel neck tools and dies for motor vehicles, इस तरह के कंपोनेंट यानी कि ऑटो एंसिलरी सेक्टर से रिलेटेड कंपनी है। शेयर होल्डिंग पैटर्न आप लोग देख लीजिए 59% है प्रमोटर के पास, पब्लिक 36 परसेंटेज, एफ I I ने एंट्री ली है साढ़े तीन प्रतिशत के करीब, डी I I के पास नामात्र के शेयर हैं। आज की डेट में जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ तो थोड़ा सा इसमें डिक्रीज देखने के लिए मिल रहा होगा, इसके प्राइस में थोड़ा सा नीचे थ्री सेवेंटी नाइन रुपीज़ पे, लेकिन पिछले एक महीने में दो सौ दो रुपये से जाकर ऑलमोस्ट डबल ये शेयर हो गया है। तो कंपनी ने देख लीजिए, कंपनी ने पहले रिकॉर्ड डेट बताई थी चार जून, यहाँ पे क्लियरली मेंशन कर रखा है किसके लिए, वन इस टू वन के BONUS के लिए। पहले बताया था कि फ्राइडे चार जून को रिकॉर्ड डेट होगी तो दो तारीख से पहले आप लोगों को बाय करना था, लेकिन अभी ये हो गया है चेंज। अब आप लोगों को देख लीजिए रिकॉर्ड डेट है आठ जून ट्यूसडे को। इंडिया में टी प्लस टू चलता है, ध्यान रखिएगा टी प्लस टू चलता है, तो मंडे और ट्यूसडे, तो ये तो दो दिन हो जाएंगे, लेकिन उससे पहले आप लोगों को कब खरीदना होगा, एटलीस्ट फ्राइडे या उससे पहले। और फ्राइडे है चार तारीख को, क्योंकि पाँच और छः आप लोगों को पता है सैटरडे संडे तो वो तो काउंट होंगे नहीं, सेटलमेंट डे होते नहीं है, तो आप लोगों को चार या उससे पहले, चार जून या उससे पहले खरीदेंगे तो आपके डीमैट अकाउंट में ये शेयर आ जाएगा, क्योंकि रिकॉर्ड डेट है आठ जून की और एक्स BONUS डेट हो जाएगी इसकी सात जून की। जेबीएम जय भारत मारुति लिमिटेड, तो चार जून या उससे पहले खरीदेंगे। जिस शेयर में आप लोगों को मैं बताना चाहता हूँ आज की डेट में देख लीजिए 387 इसने हाई बनाया था यस्टरडे, और आज की डेट में 74% की डिलीवरी उठाई जा चुकी थी। देख लीजिए कब का डाटा, ये 2 जून 2021 11 बजे तक का डाटा है। ये 74% की डिलीवरी उठाई जा चुकी है, जो कि अपने आप में बहुत बड़ी बात है। तो 4 जून या उससे पहले ले लेना है BONUS, अगर आप लोगों को एलिजिबल होना है BONUS के लिए। तो साथ ही साथ डिस्क्रिप्शन में तीन लिंक दिए गए हैं, UPSTOX, Zerodha, Angel Broking. तीनों के तीनों डिस्काउंट ब्रोकर हैं। अगर आप लोग यहाँ पे इंट्राडे करते हैं तो flat twenty rupees per order charge किए जाते हैं और डिलीवरी बेस्ड ट्रांजैक्शन के लिए आप लोगों से कोई भी चार्जेस नहीं लिए जाते। तो तीनों के लिंक पे क्लिक करें, अकाउंट ओपन करें और एंजॉय करें तीनों की सर्विसेज। साथ ही साथ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बगल में जो बेल का आइकन है उसे प्रेस कर दीजिएगा। इससे होगा क्या कि शेयर मार्केट की लेटेस्ट अपडेट आप लोगों तक पहुँचती रहेंगी और हम लोगों को भी इंकरेजमेंट मिलेगा और अच्छे अच्छे वीडियोज़ बनाने के लिए। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।